नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सिपाही भर्ती को लिखित परीक्षा की नई तिथि को CSBCE ने किया खारिज। 7 अक्टूबर को बिहार के इस जिले में लग रहा रोजगार मेला। बिहार की राजधानी में सफाई कर्मियों का हड़ताल हुआ खत्म। ऐसा दिखेगा पीएमसीएच मेट्रो स्टेशन, मिलेगी ये सुविधाएं। विश्व कप 2023 के उद्घाटन मैच में किए गए हैं सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सिपाही भर्ती की लिखित परीक्षा की नई तिथि को CSBCE ने किया खारिज। 1 अक्टूबर को आयोजित हुई बिहार सिपाही भर्ती परीक्षा को रद्द करने के बाद अब इस परीक्षा को लेकर social media पर एक नई तारीख प्रसारित हो रही है। हालांकि इस तारीख को केंद्रीय चयन परिषद के द्वारा फर्जी करार दिया गया है। बता दें, केंद्रीय चयन परिषद के आधिकारिक लोगों के द्वारा कहा गया है कि कार्यालय की ओर से एक कोई भी पत्र या आदेश जारी नहीं किया गया है, यह भ्रामक और फर्जी है। ऐसे में अब परिषद की ओर से इस मामले की जांच कराई जाएगी और दोषियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि social media पर सिपाही भर्ती परीक्षा को लेकर जो नई तारीख प्रसारित हो रही है उसमें परीक्षा 3 दिनों तक 2 पालियों में आयोजित की जाने वाली है, जिसमें से पहले दिन की परीक्षा 26 नवंबर 2023 को आयोजित की जाएगी, तो वहीं, तो वहीं दूसरे दिन की परीक्षा 3 दिसंबर और तीसरे दिन की परीक्षा 10 दिसंबर 2023 को आयोजित की जाने वाली है। वहीं उम्मीदवारों का ई प्रवेश card W W W dot C S B C dot B I H dot N I C dot in पर 15 नवंबर से उपलब्ध होने वाला था। 7 अक्टूबर को बिहार के इस जिले में लग रहा रोजगार मेला। अगर आप बेरोजगार हैं और नौकरी की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बेगूसराय जिला नियोजनालय की ओर से 7 अक्टूबर को जिला नियोजनालय संयुक्त श्रम भवन आईटीआई कैंपस में रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा है। लेकिन बता दें कि यह रोजगार मेला केवल लड़कियों के लिए लगाया जा रहा है, जिसमें कुल 200 लड़कियों को रोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा। बता दें कि इस रोजगार मेले में 8वीं पास लड़कियां भी भाग ले सकती हैं। इस बारे में नियोजन पदाधिकारी राणा मितेश के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि यह जॉब कैंप सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक आयोजित किया जाएगा, जिसमें भाग लेने के इच्छुक लड़कियों को अपने साथ biodata, Aadhaar card, PAN card, संबंध शैक्षणिक प्रमाण पत्र, अंक पत्र, पासपोर्ट साइज 2 रंगीन फोटो लेकर आना होगा। जाने किस दिन रखे जितिया व्रत, 6 या 7 अक्टूबर। इस बार लोगों के बीच जितिया व्रत की तारीख को लेकर कंफ्यूजन का माहौल बना हुआ है। ऐसे में हम आपको बता दें कि हिंदू पंचांग के अनुसार जितिया व्रत की तारीख को तय करने के कुछ नियम हैं, जिसके आधार पर जितिया व्रत अश्विन कृष्ण अष्टमी तिथि को रखा जाता है। ऐसे में इस बार अश्विन कृष्ण अष्टमी तिथि 6 अक्टूबर को सुबह 6:34 बजे से लेकर 7 अक्टूबर को सुबह 8:08 बजे तक है। वहीं उदयन तिथि के आधार पर अष्टमी 7 अक्टूबर को है, लेकिन जितिया व्रत उस दिन नहीं रखा जाएगा। ऐसे में जितिया व्रत 6 अक्टूबर यानी कि कल रखा जाएगा। बता दें कि 7 अक्टूबर को सुबह आठ बजकर आठ मिनट से नौवीं तिथि प्रारंभ होगी और उस समय से जितिया व्रत का पारण होगा।
पटना हाईकोर्ट के पूर्व जज बने मानवाधिकार आयोग के चेयरमैन। राज्य सरकार के गृह विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार मानवाधिकार आयोग का नया चेयरमैन पटना हाईकोर्ट के पूर्व न्यायाधीश जस्टिस अनंत मनोहर बदर को बनाया गया है। बता दें कि अनंत मोहन बदर का जन्म 10 अगस्त 1961 को हुआ था और इन्होंने बी कॉम के बाद एलएलबी की पढ़ाई की। इनके कानूनी करियर की शुरुआत 30 सितंबर 1985 को हुई। इस दौरान वे बॉम्बे हाईकोर्ट की नागपुर बेंच में सरकारी वकील और लोक अभियोजक बने थे। इसके साथ ही इन्होंने श्रम और औद्योगिक न्यायालयों सहित विभिन्न न्यायाधिकरणों में भी अभ्यास किया है। इन्हें मई 2020 में केरल हाईकोर्ट में स्थानांतरित किया गया था और फिर इन्हें 20 तारीख को पटना हाईकोर्ट में स्थानांतरित कर दिया गया था। बिहार की राजधानी में सफाई कर्मियों का हड़ताल हुआ खत्म। पिछले काफी दिनों से बिहार की राजधानी पटना में नगर निगम कर्मचारियों के द्वारा किए गए हड़ताल अब बंद हो गए हैं और अब कल यानी कि 6 अक्टूबर से शहर में कचरा उठाव का काम शुरू कर दिया जाएगा। बता दें कि हड़ताल नगर निगम प्रबंधन और नगर निगम कर्मचारियों के बीच हुई सफल वार्ता के बाद खत्म करने का निर्णय लिया गया है। इस बारे में समन्वय समिति के अध्यक्ष चंद्र प्रकाश सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि समिति के संचालन मंडल से बातचीत के उपरांत हड़ताल को विधिवत तौर पर समाप्त कर दिया गया है। ऐसे में अब शहर में करीब तेरह दिनों से जमा हुए करीब 800 टन कचरे को साफ करने का काम कर्मचारी के द्वारा शुरू किया जाएगा। बिहार शिक्षक बहाली में सिलेक्शन के बाद ऐसे मिलेगा ज्वाइनिंग लेटर और स्कूल। शिक्षा विभाग के तकनीकी कोषांग के एक अधिकारी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि अब बीपीएससी से एक लाख सत्तर हजार से अधिक नियुक्त होने वाले शिक्षकों को सारी जरूरी सूचना ऑनलाइन दी जाएगी। इसके लिए विभाग की ओर से एनआईसी की मदद से सॉफ्टवेयर और पोर्टल तैयार किया जा रहा है, जिस पर शिक्षकों से संबंधित हर जानकारी मौजूद होगी। साथ ही शिक्षकों के शैक्षणिक प्रमाण पत्र, प्रमाण पत्र की जांच से संबंधित जानकारी भी इसमें मौजूद होगी। इसके बाद किसी भी शिक्षक से जुड़ी कोई भी बात उसमें दर्ज होती जाएगी, जिस तरह उनका पूरा सेवा इतिहास इसमें रहेगा। ऐसे में विभाग की ओर से बस एक क्लिक करने पर शिक्षक का सेवा इतिहास सामने आ जाएगा। बिहार में ये बारह जनप्रतिनिधि हैं हेट स्पीच के आरोपी। एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्मर्स यानी कि एडीआर, जो कि चुनावी सुधार में काम करने वाली संस्था है, उनके द्वारा सांसदों व विधायकों के हलफनामों का विश्लेषण कर यह जानकारी दी गई है कि देश में 107 सांसद और विधायक हैं जिन पर हेट स्पीच यानी कि नफरत फैलाने वाली भाषा देने के आरोप में मामला दर्ज है। जिसमें अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार में ऐसे सांसदों और विधायकों की कुल संख्या बारह है, जिनके द्वारा चुनावी हलफनामों में अपने खिलाफ हेट स्पीच के मामलों की जानकारी दी गई है। बता दें कि एडीआर की ओर से जारी की गई सूची में बिहार के जिन बारह सांसदों और विधायकों के नाम शामिल हैं, उनमें गिरिराज सिंह, नित्यानंद राय, अशोक कुमार यादव, प्रेम कुमार, डॉक्टर सुनील कुमार, जीवेश कुमार, प्रमोद कुमार, शकील अहमद खान, मंजू अग्रवाल, तेजस्वी प्रसाद यादव, भाई वीरेंद्र और अख्तरुल इस्लाम शाहीन हैं।
पंडित धीरेन्द्र शास्त्री गया से रवाना, मनोज तिवारी को लेकर कहा ये। बाबा बागेश्वर धाम के पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री अपने गया में तीन दिवसीय कार्यों को पूरा कर अपने राज्य के लिए बीते दिन रवाना हो चुके हैं। बता दें कि जाते जाते उन्होंने अपने साथ गया की पावन भूमि की मिट्टी भी लेकर गए हैं और साथ ही उन्होंने इसे अपने शरीर पर भी लगाया और कहा कि यही ज्ञान और मोक्ष की धरती है। इस दौरान उन्होंने भाजपा सांसद मनोज तिवारी को लेकर कहा कि वे हमारे दोस्त हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन तीन दिनों के गया यात्रा पर उन्होंने अपने पूर्वजों और पितरों का तर्पण किया, हजारों अनुयायियों और भक्तों के लिए भगवत गीता का मूल पाठ और प्रवचन किया। मालूम हो कि तीन दिनों तक बाबा बागेश्वर के दर्शन के लिए भक्तों की भारी भीड़ उमड़ी रही। ऐसा दिखेगा पीएमसीएच मेट्रो स्टेशन, मिलेंगी ये सुविधाएं। Patna metro रेल प्रोजेक्ट के तहत कॉरिडोर एक में प्रस्तावित पटना मेडिकल कॉलेज का लगभग 227 मीटर लंबा दो मंजिला मेट्रो स्टेशन भूमिगत होगा, जो कि जमीन से सोलह दशमलव पाँच शून्य मीटर नीचे होगा और ये पीएमसीएच में इलाज के लिए आने वाले लोगों के लिए निर्बाध कनेक्टिविटी के रूप में काम करेगा। बता दें कि इस मेट्रो स्टेशन में प्रवेश व निकास के लिए दो गेट होंगे, जिसमें से प्रवेश निकास द्वार एक अस्पताल में इलाज के लिए आने जाने वाले मरीजों व अन्य लोगों की सुविधा के लिए होगा, जिसका निर्माण पीएमसीएच अस्पताल परिसर में होगा। वहां कोनकर्स के लिए सीढ़ियां, एस्केलेटर व लिफ्ट का निर्माण किया जाएगा। इसके अलावा प्रवेश व निकास द्वार दो लोगों की सुविधा के लिए मार्केट के अंदर रखा गया है, जिसमें सीढ़ियों और लिफ्ट का निर्माण किया जाएगा। इस मेट्रो स्टेशन पर आपातकालीन स्थितियों के लिए भी व्यवस्था का पूरा ध्यान रखा जाएगा। मैट्रिक का ऑनलाइन परीक्षा आवेदन अब इस दिन तक जाएंगे भरे। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो वर्ष 2024 में बिहार बोर्ड मैट्रिक वार्षिक परीक्षा में भाग लेने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए फॉर्म भरे जाने की तारीख को बढ़ाकर 12 अक्टूबर तक कर दिया गया है। मालूम हो कि पहले बोर्ड की ओर से मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए फॉर्म भरने की तारीख 30 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई थी, लेकिन फिर छात्रों के हित को देखते हुए उसकी तारीख को बढ़ाकर 12 अक्टूबर 2023 तक कर दी गई है। बता दें कि इस बारे में बोर्ड की ओर से राज्य के सभी स्कूलों को निर्देश दे दिया गया है और साथ ही यह भी कहा गया है कि सारे विद्यार्थियों का आवेदन शुल्क जमा होने के बाद ही परीक्षा आवेदन भरे जाएंगे। छात्र नेता ने की केंद्रीय चयन परिषद के अध्यक्ष से इस्तीफे की मांग। एक अक्टूबर को लीक हुई बिहार सिपाही भर्ती परीक्षा को लेकर बीते दिन छात्र नेता दिलीप कुमार के द्वारा पटना श्रमजीवी प्रेस यूनियन में प्रेस वार्ता कर केंद्रीय चयन परिषद के अध्यक्ष एस के सिंघल से इस्तीफे की मांग की है। बता दें कि छात्र नेता दिलीप कुमार का कहना है कि पहले बीपीएससी के भी क्वेश्चन पेपर लीक होते थे, लेकिन जब से अतुल प्रसाद आए हैं और उन्होंने जो कुछ भी परीक्षा का सिस्टम तैयार किया है उसके बाद से न क्वेश्चन पेपर लीक हो रहे हैं और न ही अभ्यर्थियों को परीक्षा पेपर को लेकर किसी प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में हम केंद्रीय चयन परिषद से यह मांग करते हैं कि केंद्रीय चयन परिषद भी परीक्षा को निष्पक्ष और पारदर्शी बनाने के लिए बिहार लोक सेवा आयोग के परीक्षा पैटर्न को अपनाए और शिक्षा माफियाओं पर नकेल कसने के लिए कठोर कानून बनाते हुए 10 साल की सजा का प्रावधान करे और अगर इन कार्यों में कोई सरकारी कर्मी लिप्त है तो उन्हें सेवा से बर्खास्त भी किया जाए।
पटना पहुंचे जेपी नड्डा, जोरदार हुआ स्वागत। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा आज बिहार की राजधानी पटना पहुंच चुके हैं, जहां उनका स्वागत पटना एयरपोर्ट पर सांसद सुशील मोदी, प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी, केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय और सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल समेत कई नेताओं के द्वारा जमकर किया गया। बता दें कि पटना एयरपोर्ट से जेपी नड्डा सीधे गांधी मैदान स्थित बापू सभागार पहुंचे, जहां वे बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कैलाशपति मिश्र की सौवीं जयंती के उपलक्ष्य में आयोजित हुए कार्यक्रम में सम्मिलित हुए और बीजेपी कार्यकर्ताओं और नेताओं को संबोधित किया। वहीं इसके बाद वे पटना स्थित प्रदेश बीजेपी कार्यालय पहुंचे और वहां प्रदेश पार्टी पदाधिकारियों के साथ बैठक भी की। इसके बाद वे बीजेपी विधायक दल के साथ संवाद करेंगे और फिर छह बजे बीजेपी कोर कमेटी के नेताओं के साथ चर्चा करेंगे। बता दें कि पिछले नौ महीने में जेपी नड्डा का ये दूसरा बिहार दौरा है। जीतन राम मांझी के सीएम नीतीश की मांग को लेकर महागठबंधन ने किया बड़ा सवाल। बीते दिनों बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मांग करते हुए कहा गया था कि मंत्रिमंडल को बर्खास्त कर जनगणना के आधार पर मंत्री बनाया जाए। वहीं अब जीतन राम मांझी के इस बयान पर बीजेपी पार्टी के विधायक लाखेंद्र पासवान के द्वारा कहा गया है कि जिसकी जितनी भागीदारी उतनी ही हिस्सेदारी होनी चाहिए। ऐसे में जो चौदह परसेंट वाली आरजेडी है उनके मंत्रियों को इस्तीफा दे देना चाहिए और जातीय आधार पर मंत्रिमंडल बनाना चाहिए। वहीं इस पर जेडीयू एमएलसी नीरज कुमार के द्वारा कहा गया कि हमने पंचायती राज में महिलाओं और पुरुषों को आरक्षण मंत्रिमंडल को बर्खास्त कर जनगणना के आधार पर मंत्री बनाया है। हमने हर वर्ग के लोगों को साथ दिया, हमने हर वर्ग के लोगों को आगे बढ़ाया है। हम केवल पिछड़े और अति पिछड़े की राजनीति नहीं करते, सबको साथ लेकर चलते हैं। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार ने तो खुद दशरथ मांझी को मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठाया था और खुद जीतन राम मांझी को मुख्यमंत्री बनवाया था। सीएम नीतीश से मिले आनंद मोहन। इन दिनों ठाकुर और ब्राह्मण विवाद की वजह से सुर्खियां बटोर रहे पूर्व सांसद और बाहुबली आनंद मोहन आज बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मिलने पहुंचे। ऐसे में अब उनके इस मुलाकात से सियासी गलियारों में चर्चा तेज हो गई है। इनसे मुलाकात के खास सियासी मायने निकाले जा रहे हैं। मालूम हो कि एक दिन पहले ही आनंद मोहन के द्वारा सहरसा में जातीय गणना की रिपोर्ट पर अपनी आपत्ति जताते हुए कहा गया था कि बिहार सरकार की ओर से अच्छा कार्य किया गया है, लेकिन जातिगत गणना में कुछ गलतियां हुई हैं जिन्हें सुधारने की जरूरत है। उन्होंने कहा था कि जातिगत गणना आर्थिक, सामाजिक व शैक्षणिक स्थिति को देखते हुए किया जाना चाहिए था, जिसमें चूक हो गई है। ऐसे में यह माना जा रहा है कि इन्हीं बातों को लेकर वे आज नीतीश कुमार से मिलने पहुंचे थे। हालांकि इनके बीच हुई मुलाकात में क्या बातचीत हुई उसको लेकर अब तक कोई आधिकारिक बयान सामने नहीं आया है। विश्व कप 2023 के उद्घाटन मैच में किए गए हैं सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम। आज से यानी कि 5 अक्टूबर से विश्व कप 2023 की शुरुआत हो चुकी है। बता दें कि विश्व कप 2023 का उद्घाटन मैच इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच खेला जा रहा है। ऐसे में आज हो रहे इस उद्घाटन मैच को लेकर पुलिस के द्वारा सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं, जिसके तहत पैंतीस सौ से ज्यादा पुलिसकर्मियों व अधिकारियों को तैनात किया गया है। बता दें कि इस बारे में अहमदाबाद के सीपी डीएस मलिक के द्वारा एएनआई से बातचीत करते हुए बताया गया है कि तैनात पुलिसकर्मियों और अधिकारियों में से तीन एडिशनल कमिश्नर्स, तेरह डीएसपी रैंक के अधिकारी, 18 एसपी शामिल है, जिनका उपयोग 500 होम गार्ड्स के साथ किया गया है। इसके अलावा नौ बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड, जल्दी प्रतिक्रिया देने वाली टीम और कई बचाव कार्य भी स्पॉट किए गए हैं। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, रमन कुमार, अमित यादव, मोहम्मद सकीर हुसैन, उमेश ऋषिदेव, विनोद कुमार, अनवर करीम खान, गोनर शर्मा, मोहम्मद फहीम, राजकिशोर महतो, रंगीला भान प्रकाश, गोलू यादव तिलकई, सोनप्रिया चौहान, सदुल्लाह पलवी, ज्योति। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, जीतन राम मांझी की मांग कि मंत्रिमंडल को बर्खास्त कर जनगणना के आधार पर मंत्री बनाया जाए, पर आपकी क्या राय है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।